सूर्य ग्रहन कितने प्रकार का होता है? जाने कौन सा सबसे? दुरलब इस साल का पहला सूर्य ग्रहन 8 अप्रेल को लगने जा रहा है. यह ग्रहन भारत में दिखाई नहीं देगा. भारतिय समय के अनुसार सूर्य ग्रहन 8 अप्रेल को रात 9 बचकर 12 मिनट मिनट से शुरू होगा और इसका समापन रात 1-20 मिनट पर होगा. बता दें कि सूर्य ग्रहन, सूर्य ग्रहन, सूर्य और प्रित्वी के बीच चंद्रमा के आने के कारण लगता है. सूर्य ग्रहन भी मुख्य रूप से 4 तरह का होता है. यह इस प्रकार है आन्शिक, पूर्ण, वल्याकार और हाइब्रिड. चांद जब सूर्य के एक हिस्से को पूरी तरह से ढख देता है, तब आन्शिक सूर्य ग्रहन लगता है. जब सूर्य चंद्रमा और प्रित्वी एक सीधी रेखा में होते हैं, तब पूर्ण सूर्य ग्रहन लगता है. इस समय चंद्रमा प्रित्वी के सबसे निकट होता है. वल्याकार सूर्य ग्रहन में चंद्रमा सूर्य को पूरी तरह ढख नहीं पाता है. वहीं सूर्य रिंग आफ फायर जैसा प्रतीत होता है. Hybrid सूर्य ग्रहन में तीन तरह के ग्रहन दिखाई देते हैं जिसमें पूर्ण सूर्य ग्रहन, आंशिक सूर्य ग्रहन और तीसरा वल्याकार सूर्य ग्रहन है Hybrid सूर्य ग्रहन को बहुत दुलब माना जाता है क्योंकि यह प्रित्वी के अलग-अलग हिस्सों में अलग-अलग तरह दिखाई देता है.